हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका सब कुछ सिंह चैनल पर। दोस्तों, जब से राज कॉमिक्स का विभाजन हुआ है, कुछ ना कुछ नया तीनों ही भाई लेकर आते रहे हैं, जिनमें से विशेष कर रहे हैं नागराज और ध्रुव। Raj comics by Sanjay Gupta की तरफ से हमारे पास आया था नागराज का युगारंभ, जिसमें नागराज की शुरुआती पांच कॉमिक्स को संकलित किया गया था और आपके सामने स्लिप केस में एक स्पेशल कलेक्टर एडिशन आया था। उसके बाद दोस्तों आया था Raj comics by Manoj Gupta की तरफ से ध्रुव का ध्रुवोदय नाम से ओमनिबस, जिसमें ध्रुव की शुरुआती 25 कॉमिक्स को संकलित किया गया था एक स्लिप केस के अंदर पांच किताबों के तौर पे। दोस्तों वो वीडियो मेरा काफी ज्यादा बहुचर्चित रहा था अलग-अलग कारणों से, और इसी श्रृंखला में आगे Raj comics by Manish Gupta ji की तरफ से हमारे पास आया है ध्रुवारंभ, जिसमें उन्होंने ध्रुव की शुरुआती 25 जनरल कॉमिक्स को संकलित किया है और बड़े ही खास तरीके से वो स्पेशल कलेक्टर एडिशन हमारे सामने आ चुका है। जितना ही खास ये स्पेशल कलेक्टर एडिशन हमें उम्मीद है कि होगा, उतना ही खास इसके साथ में मिली स्टैंडी है, क्योंकि वो अपने तरीके की पहली स्टैंडी आई है जो हमें देखने को मिलेगी ध्रुवारंभ के इस सेट के साथ में। तो दोस्तों बिना देरी के इस बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं जो मेरे पास आया है कॉमिक्स अड्डा की तरफ से, और देखते हैं क्या खास है और क्या खास नहीं है Dhruvarambh by Raj comics by Manish Gupta की तरफ से। तो दोस्तों बिना देरी के शुरू करते हैं। आप कर दीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक। तो दोस्तों अनबॉक्स करके देखते हैं कैसा इसका फर्स्ट लुक आता है, क्योंकि ध्रुव का जो पहला ऑमनिबस आया था उसके साथ तो मेरी बहुत सारी यादें जुड़ी हैं और आप लोगों की भी उसके साथ जुड़ी हैं ढेर सारी यादें, क्योंकि उसमें ना चाहते हुए भी काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें हो गई थी जो कॉमिक्स के लिए सही नहीं है, लेकिन कई लोगों ने उस पर अपने अपने विचार भी रखे थे, अपनी धारणाएं भी उस पर बताई थी कि वो सही है या गलत। तो दोस्तों ये देखिए टॉप पे रखी है स्टैंडी, जिसको काफ़ी अनूठे तौर पे, अनूठे रूप में हमारे सामने लेकर आया गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें सुपर कमांडो ध्रुव है और ये देखिए दो लटके हुए हैं और ये आप इसको पहचान सकते हैं चैंपियन कलर, ये डंबल्स रखे हैं, ये जिम्नास्ट का पूरा सीन रखा है और इसी के साथ यहाँ पे पूरी बिल्डिंग बनी हुई है। और उसके अलावा दोस्तों ये कवर आर्ट भी हमें यहाँ पे एक हैंगिंग स्टैंडी के तौर पे दिया गया है। तो दोस्तों इसमें नोवेल्टीज हमेशा की तरह टॉप पे रखी हुई हैं, दोनों डिफरेंट डिफरेंट नोवेल्टीज हैं, तो इसको आप अपने वॉल पे हैंग कर सकते हैं इस कवर को। और ये जो दोस्तों चैंपियन कलर, चैंपियन कलर का कवर आर्ट था उसको आप थ्री डी माहौल में अपने साथ रख सकते हैं। तो दोस्तों इसको भी अभी जोड़ के देखेंगे और इसके पहले हम एक बार बात करते हैं मेन इस बुक की। इसके साथ देखिए दोस्तों एक डंबल ये निकला है, इसको रुक के निकालते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो बॉक्स है ये कितने अच्छे तरीके से पैक्ड आया है। इसमें फोम के अंदर, थर्माकोल के अंदर दोस्तों इस पूरे बॉक्स को पैक किया गया है, तो किसी भी तरीके के डैमेज की संभावना बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और अब देखना ये होगा कि क्या ये बिल्कुल सही सलामत हमारे पास आया है या नहीं, और मैं इसको बिना किसी नुकसान के निकाल पाऊंगा या नहीं।
दोस्तों बॉक्स से तो ये बाहर आ चुका है और फोम बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग कटा हुआ है, थर्माकोल जो है इसी के अकॉर्डिंग कटा हुआ है। तो इसके अंदर बड़ी सेफली ये ध्रुवारंभ हमारे पास श्रिंक रैप में पैक आ चुका है। लेकिन दोस्तों जब आप इसको अपने को ओपन करें तो ध्यान रखिएगा आपने नीचे शीट बिछा रखी हो, वरना ये जो थर्माकोल के टुकड़े ना बाद में बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। तो ये है दोस्तों हमारा स्लिप केस और ये श्रिंक रैप के अंदर आता है। पैडेड वर्जन है तो पैडेड की वही एक चीज़ है जो खुला खुला दिखता है। तो इस श्रिंक रैप को दोस्तों ओपन कर लेते हैं और ये आ जाता है दोस्तों कवर आर्ट। इसमें आप देख सकते हैं प्रतिशोध की ज्वाला के कवर आर्ट को यहाँ पे लिया गया है और इस साइड में आप देखें तो प्रतिशोध की ज्वाला के अंदर ही ध्रुव का वो सीन जहाँ पे वो प्रतिज्ञा करता है अपराध से लड़ने की, उसको यहाँ पे फुल डिटेल में और नए कलर्स के साथ में यहाँ पे हमें दिखाया गया है। यहाँ पे ध्रुव अपने आइकॉनिक पोज में आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ में वो ज्वाला जो हमने प्रतिशोध की ज्वाला के कवर पे देखी थी वो यहाँ तक आती है और पीछे ध्रुव दिखता है। और दोनों ही साइड आपको लोगो देखने के लिए मिलेगा Raj comics by Manish Gupta ji का। ऊपर यहाँ पे दोस्तों आपको टाइटल देखने मिलेगा ध्रुवारंभ, जो इन्होंने नाम दिया है इस पूरे स्पेशल कलेक्टर एडिशन की सीरीज को। यहाँ दोस्तों आपको देखने के लिए मिलता है ध्रुवारंभ में संकलित कॉमिक्स। तो ये 25 कॉमिक्स हैं दोस्तों जिनके नाम यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसकी एमआरपी है दोस्तों बत्तीस सौ रुपये और अभी प्राइस शायद बढ़ गए हैं इसके। तो अब दोस्तों ये स्लिप केस सबसे ज़्यादा खास मुझे इसलिए लग रहा है क्योंकि पहले जो हमने इसका एड देखा था उसमें ध्रुव का वो बाइक वाला सीन और एक नॉर्मल पोजेस थे, तो लग रहा था कि क्या इन्होंने बिल्कुल नॉर्मल स्लिप केस निकाल दिया है, कुछ भी काम नहीं किया। लेकिन जब इस स्लिप केस को देख रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। जिस तरीके से हमारे पास ऑमनिबस आया था उसका कलेक्टर एडिशन का जो कवर पेज था, का जो कवर बनाया गया था वो भी काफ़ी अच्छे से बनाया गया था। तो इसमें भी दोस्तों काम तो काफ़ी अच्छे से किया गया है, स्लिप केस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाया गया है। और इसके अंदर से निकलते हैं दोस्तों हमारे पास ये दोनों बुक्स और ढेर सारे छोटे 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 गत्ते के टुकड़े जो हमारी इन कॉपीज को सुरक्षित रखने का काम करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास दो खंड में आता है, इसमें पांच की तरह नहीं है जैसा कि ओमनिबस में पांच थी, इसमें दो खंड में इन कॉमिक्स को संकलित किया गया है। और आप देख सकते हैं इसमें टॉप पे आपको देखने के लिए मिलेगा नया कवर आर्ट जिसको ड्रॉ किया है अनुपम सिन्हा जी ने। तो ये इसको बहुत ज़्यादा खास बना देता है। तो अगर आप इसको देखें क्लोजली तो इसमें आप देखिएगा सुपर कमांडो ध्रुव बीच में और वो सारे कैरेक्टर्स जो ध्रुव से भिड़े थे इन शुरुआती कॉमिक्स में वो सब आपको देखने के लिए मिलेंगे। आप इनमें से कितनों को पहचान सकते हैं दोस्तों, इनके नाम बताइएगा कमेंट सेक्शन में। इसके बाद दोस्तों मैं आ जाता हूँ खंड टू पे। तो इसमें भी दोस्तों आपको उसी तरीके का कवर आर्ट देखने मिलेगा, सुपर कमांडो ध्रुव और उसके जो भी दुश्मन थे और जो भी उसको नए लोग मिले थे, चाहे ब्लैक कैट हो या वनपुत्र हो, वो सभी आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगे फ्रंट कवर पे। तो अनुपम सिन्हा जी का बनाया गया ये बहुत खूबसूरत से कवर आर्ट्स इस ध्रुवारंभ की दोनों खंड की जो शोभा है, जो खूबसूरती है, उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। लेकिन जो एक चीज़ थोड़ी सी खलती है वो खलती है इसका बैकग्राउंड वर्क, क्योंकि ऊपर का आर्ट तो बहुत अच्छा है लेकिन जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल प्लेन है। लेकिन क्योंकि ये आर्ट अपने आप में इतनी खूबसूरत है तो वो बैकग्राउंड का जो प्लेन टेक्सचर है उसको भी ये काफ़ी अच्छे से संभाल जाती है। हम साइड में देखें तो दोस्तों यहाँ पे आपको लोगो देखने मिलेगा Raj Comics by Manish Gupta ji का। राज कॉमिक्स का यहाँ पे जो एक अलग ही स्टाइल में लिखा गया, अलग ही फॉन्ट में लिखा गया टाइटल और ध्रुवारंभ खंड एक खंड दो। बैक साइड में हम बात करें तो दोस्तों बैक साइड में बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है। बैक साइड में ध्रुव की पहचान जो स्टार है वो यहाँ पे दिया गया है और साथ में डिटेल्स दी गई हैं कि किस खंड में कौन-कौन सी कॉमिक्स आपको संकलित देखने के लिए मिलती हैं। तो इधर खंड एक में दोस्तों हमें देखने के लिए मिलती हैं चौदह कॉमिक्स और खंड दो में हमारे पास आती हैं दोस्तों ग्यारह कॉमिक्स और ये दोनों ही कॉमिक्स यहाँ संकलित की गई हैं। इसके साथ दोस्तों आप देख सकते हैं इनको मास्किंग टेप के साथ ये जो छोटे-छोटे गत्तों के पीस हैं इनमें लपेट के हमें दिया गया है ताकि वेट पड़ने के बाद भी किसी भी तरीके का डैमेज इन बुक्स पर ना आए। और मास्किंग टेप के बारे में दोस्तों आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये जो रेजिड्यू है वो नहीं छोड़ता, तो आपकी जो कॉपी है वो आपके पास बिल्कुल एक इंटैक्ट फॉर्म में आ जाती है। तो इसको हम छुटा के जब देखते हैं, एक बार मैं इनको हटा देता हूँ, फिर आगे बात करते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपकी किताबें बहुत ज़्यादा सुरक्षित रूप में आपके पास पहुंच जाती हैं। थोड़े से यहाँ पे डर्ट मार्क्स हैं जो शायद गीले कपड़े से साफ़ किए जाएंगे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा गम रेजिड्यू है। तो यहाँ पे दोस्तों आप किनारियाँ देख सकते हैं, मेटल की ये इसमें किनारियाँ इसमें ऐड की गई हैं जो अब इस समय मनीष गुप्ता जी की लगभग हर कलेक्टर एडिशन में देखने के लिए मिलती हैं। उसके साथ साथ दोस्तों जो दोनों ही ये भाग हैं, दोनों ही कलेक्टर एडिशन के भाग हैं, इनको गोल्ड गिल्डेड किया गया है जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। दोनों ही वर्जन दोस्तों पैडेड हैं, तो पैडेड मेरा अपना पर्सनल फेवरेट कभी भी नहीं रहा, लेकिन अगर आपको पैडेड पसंद है तो आपके लिए तो ये एक अच्छा ऑप्शन बन ही जाता है। लेकिन मेरे लिए थोड़ा सा माइनस में जाता है पैडेड होना। अगर ये पैडेड नहीं होता तो शायद ये और ज़्यादा खूबसूरत लगता है, लेकिन अब उनकी अपनी चॉइस है कि वो पैडेड में ही इन कलेक्टर एडिशन को निकाल रहे हैं, तो इस पर हम ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते, बस एक नेगेटिव पॉइंट की तरफ से मेरी तरफ से ये जा सकता है। दूसरे भाग में दोस्तों अगर आप देखें तो इन्होंने अपना लोगो भी यूज़ नहीं किया है इस स्पेशल आर्ट की खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए। यहाँ पे भी दोस्तों जो लोगो है वो नीचे की तरफ आया है। तो दोस्तों सबसे पहले खंड एक को ओपन करके देखते हैं। इसको ओपन करने पे दोस्तों आपको देखने मिलता है यहाँ पे आदमखोरों का स्वर्ग वाले पार्ट में ध्रुव और सिंह मानव जो हैं, फिर अंदर जो पेज खाली रह जाते थे, जो खाली खाली लगते थे, क्योंकि अभी जो भी कलेक्टर एडिशन आते थे उसमें यहाँ पे और यहाँ पे आर्ट हुआ करती थी, लेकिन इस बार इन्होंने बीच में भी आर्ट लगा दी है, तो वो खालीपन खत्म करते हुए इस चीज़ की भी मानना पड़ेगा कि हाँ ध्यान दिया गया है इन चीज़ों पे कि जो खालीपन था उसको भर दिया गया। जब हम इसको ओपन करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप देखिए राधा और श्याम, और साथ में आपको सुपर कमांडो ध्रुव छोटा सा, और उसके साथ साथ आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगे ध्रुव के दीवानों को सप्रेम अनुपम सिन्हा जी के सिग्नेचर, और नीचे आपको मनीष गुप्ता जी के साइन भी देखने के लिए मिलेंगे। तो जो कॉपीज दोस्तों हमारे पास आ रही हैं वो साइंड कॉपीज हैं अनुपम सिन्हा जी के द्वारा और मनीष गुप्ता जी के द्वारा। तो ये भी एक दोस्तों एक एडिशनल एक्स्ट्रा स्टेप लिया गया है जो सराहनीय है।
यहाँ पे दोस्तों हमारे पास है एक ये बुकमार्क, जिसमें आप देखिए ध्रुव एक बाइक पे स्टंट दिखाता हुआ दिखेगा और एक साइड में ये आपको देखने के लिए मिलेगा एक बहुत पुराना पोस्टर वाला आर्ट, जिसमें ध्रुव और उसके डॉग दोस्त यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। ओपन करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे सुपर कमांडो ध्रुव के बारे में कुछ बातचीत की गई है, कुछ डिटेल्स बताई गई हैं और आपकी कॉमिक्स डायरेक्टली शुरू हो जाती है। पेजेस दोस्तों इसमें मेटेलिक हैं, तो पेपर क्वालिटी तो बहुत अच्छी है, लेकिन मेटेलिक होने की वजह से वही एक इशू है कि थोड़ा सा डलनेस आपको इसमें फील होगी। लेकिन अगर आप मेटेलिक को अभी तक अपने से लाइक रूबरू करा चुके हैं तो आपको ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन मेरे जो नेगेटिव पॉइंट्स इसमें आते हैं वो वही रहते हैं हर कलेक्टर एडिशन में, एक पैडेड होना और पेजेस का मेटेलिक होना। बिना मेटेलिक के ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं दोस्तों। साइज़ जो है वो बड़ा है तो पढ़ने का एक्सपीरियंस भी आपका इसमें अच्छा रहेगा। तो इसके साथ दोस्तों दूसरी कॉमिक्स डायरेक्टली शुरू होती है, ये है रोमन हत्यारा। फिर जहां रोमन हत्यारा खत्म होती है वहां से आपकी डायरेक्टली शुरू हो जाती है तीसरी कॉमिक्स। किसी भी तरीके के एड्स मुझे बीच में देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है और जो विवाद की जड़ थी ओमनिबस में, तो ये सारी चीज़ें इसमें नहीं है। डायरेक्टली एक के बाद एक, एक के बाद एक सारी कॉमिक्स दोस्तों आती जाती हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब देखते हैं दोस्तों अंत में हमें क्या-क्या देखने के लिए मिलता है। मैं सीधे एंड की तरफ आता हूँ। तो जब हम एंड में दोस्तों आ जाते हैं तो यहाँ पे आप देखिए ये ध्रुव के एक पोस्टर की आर्ट आपको देखने के लिए मिलेगी, जिसमें कमांडो फोर्स है। फिर दोस्तों आप इस वाले चित्र को तो पहचान ही गए होंगे। फिर बीच में और ध्रुव के दो चिर परिचित एक्शन पैक्ड सीन्स, फिर यहाँ पे ध्रुव का एक और पोस्टर। लेकिन जो यहाँ पे नहीं देखने के लिए मिला है वो है दोस्तों ओरिजिनल कवर आर्ट्स। चलिए कोई बात नहीं, खंड टू की तरफ जाते हैं। ये आता है दोस्तों खंड दो। इसको जब ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको एक और पोस्टर आर्ट देखने के लिए मिलेगा। तो अनुपम सिन्हा जी के बनाए गए जितने भी पोस्टर्स थे उनको बड़े बखूबी यहाँ पे दोस्तों यूज़ किया गया है, चाहे वो ये आपके बुकमार्क्स हों या फिर जो अंदर वाले आर्ट पेजेस हैं वो। तो ये आप देखिए ध्रुव की आर्ट, फिर ध्रुव बाइक पे स्टंट करते हुए खंड दो। इसमें सिग्नेचर नहीं है दोस्तों, सिग्नेचर खंड एक पे ही कर दिए गए, ऑब्वियसली बात एक पे ही किए जाएंगे। फिर ध्रुव के बारे में और कुछ बात, फिर कॉमिक्स शुरू हो जाती है आपकी एक दिन की मौत, और उसी अंदाज में सारी कॉमिक्स चलती जाती हैं। मेटालिक में आप देख सकते हैं कलर थोड़े से फेडेड लगते हैं क्योंकि मेटालिक की वजह से थोड़ी डलनेस इसमें आ जाती है। इसमें यहाँ पे मुझे ऐड देखने के लिए मिला अभी एक एक ऐड दोस्तों यहाँ पे आ जाता है जिसमें हमें सैंडमैन और बेम बेम बिगेलो का ऐड देखने मिला है। अभी गलती से छूटा है या जानबूझ के रखा गया है पेज की संख्या रखने के लिए, क्योंकि यहाँ पे तीस पेज है, इकतीस और बत्तीस, तो इसको पूरा करने के लिए यहाँ पे ये ऐड आ जाता है, लेकिन उसके अलावा एडिशनल एड्स यहाँ पे नहीं किए गए हैं। अब आता हूँ दोस्तों एंड की तरफ। तो यहाँ दोस्तों कॉमिक्स खत्म होती है और उसके बाद आपको सारे कवर आर्ट्स एक साथ देखने के लिए मिल जाएंगे। तो खंड एक में ना रखते हुए उन्होंने सारे के सारे कवर आर्ट्स को एक साथ संकलित किया गया है। जैसे ये देखिए प्रतिशोध की ज्वाला और उसके जो सेट डिटेल्स थी वो यहाँ पे देखने मिलेंगी, रोमन हत्यारा उसकी सेट डिटेल्स। तो ये भी दोस्तों एक एडिशनल स्टेप है कि इसमें कवर आर्ट के साथ साथ उसकी सेट डिटेल्स भी यहाँ पे मेंशन की गई हैं। स्वर्ग की तबाही, मौत का ओलंपिक, समुद्र का शैतान, महामानव, इस तरीके से दोस्तों आप देखिए सारे कवर आर्ट्स यहाँ पे आ जाते हैं।
वीडियो विलेन, ब्लैक कैट, दलदल, उड़ती मौत और सारे के सारे सेट डिटेल, चंडकाल की वापसी, लहू के प्यासे यहाँ पे अपडेटेड वाला इसमें ऐड है, कवर आर्ट है। फिर दोस्तों यहाँ पे अनुपम सिन्हा जी की कलम से आपको देखने के लिए मिलता है, जिसमें अनुपम सिन्हा जी ने ध्रुव के बारे में, ध्रुव का जो कैरेक्टर ग्रोथ रही है, नई नई जो कॉमिक्स आती गई हैं एक के बाद एक, सबके बारे में दोस्तों डिटेल में यहाँ पे ये काफ़ी कुछ लिखा गया है। तो ये भी अपने आप में दोस्तों पढ़ने के लिए एक, एक बहुत बहुत सारा मटेरियल है और उम्मीद करता हूँ कि इसको पढ़ने के बाद काफ़ी कुछ हमें देखने को भी मिलेगा। उसके बाद दोस्तों प्रकाशक की कलम से भी हमें देखने के लिए मिलता है, यानी कि मनीष गुप्ता जी की तरफ से, और इसमें कुछ आपके संस्मरण यानी कि जो कॉमिक फैंस हैं उनके संस्मरण भी ऐड किए गए हैं। अब इसमें तो दोस्तों मैं अपने संस्मरण की उम्मीद भी नहीं कर सकता। तो ये दोस्तों कुछ लकी फैंस जिनके संस्मरण यहाँ पे दिए गए हैं। तो मेन कॉमिक्स के साथ-साथ भी इसमें पढ़ने के लिए ढेर सारा मटेरियल दोस्तों हमें मिला है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा खास हो जाती है। तो ढेर सारा कुछ इसमें दोस्तों रीडिंग मटेरियल है। और एंड में आप आते हैं तो देखिए फिर से वही पोस्टर्स का बेहतरीन प्रयोग। तो ओवरऑल दोस्तों ये जो कलेक्टर एडिशन बन के आता है ध्रुवारंभ, बत्तीस सौ रुपये में पच्चीस comics, big size, metallic, padded और आपके इस स्लिप केस के अंदर, तो ये एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी डील मुझे लगती है। क्यों इसको आप खरीद सकते हैं? क्योंकि इसमें ध्रुव की शुरुआती पच्चीस जर्नल एक साथ संकलित हैं और उसको बिग साइज में आपके सामने लेकर आया गया है मेटालिक में। क्यों नहीं खरीदना चाहिए? क्योंकि अगर आपको नहीं पसंद है मेटालिक और पैडेड तो आप इसको थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं, नहीं तो इसके अलावा कोई और वजह नहीं है इसको अवॉइड करने की, चाहे वो क्वालिटी हो, चाहे वो बाइंडिंग हो, चाहे वो इसकी गोल्डन गिल्डिंग हो, चाहे कवर आर्ट हो, ये सारी चीज़ें, चाहे ये इंटरनल वर्क किया गया हो, हर एक चीज़ अपने आप में आपको प्रेरित करेगी इसको खरीदने के लिए, अपने कलेक्शन में रखने के लिए। और उसके साथ दोस्तों आपके पास आते हैं ये खूबसूरत से स्पेशल नॉवेल्टी आइटम्स। तो ये भी अपने आप में एक कहिए कि यूनिक चीज़ है, अपने आप में आई पहली बार की एक चीज़ है। जैसे देखिए दोस्तों डम्बल अभी थ्री डी में है सारा। तो इसको दोस्तों इस वीडियो को तो मैं यहीं पे समाप्त करूंगा और इसके लिए दोस्तों मैं एक डेडिकेटेड वीडियो करता हूं जिसमें हम इसको जोड़ेंगे और देखेंगे कि ये जो स्टैंडी है कैसी दिखती है बनकर आने के बाद थ्री डी में। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो, कैसा लगा आपको ये ध्रुवारंभ, और अगर तुलना की जाए ओमनीबस से ध्रुव के तो क्या ये उससे आगे जाता है या उससे पीछे रह जाता है? सारी चीज़ें मेरे साथ शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन में और मुझे बताइए अपने विचार इस कॉमिक्स को लेके। किसी भी तरीके का डिस्टर्बेंस दोस्तों वीडियो में रहा हो तो क्षमा कीजिएगा, क्योंकि अभी एक नया स्टूडियो मैंने तैयार किया है, कुछ खामियां इसमें हैं और एक दो वीडियो आते आते वो खामियां भी दूर हो जाएंगी। तो आप लोगों का स्नेह बना रहे, ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ में मिलेंगे दोस्तों। तब तक के लिए जय श्री राम।